Finally O founder dot net के अपडेट में ओ कनेक्ट पर किया जाने वाला ONPASSIVE 360 वेबिनार का लिंक को ऐड किया गया है। ओ कनेक्ट पर किया जाने वाला यह वेबिनार आज 18 अप्रैल गुरुवार को दोपहर में साढ़े तीन बजे से शुरू होगा। साथ ही ONPASSIVE वेब पोर्टल के टेम्पलेट को भी अपडेट किया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंटन शर्मा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ओ फाउंडर डॉट नेट के अपडेट में जारी किए गए ONPASSIVE 360 वेबिनार के लिंक के बारे में। जब आप ओ फाउंडर डॉट नेट में लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर अपडेट में डॉन डिगामो द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका से यह पोस्ट किया गया है और यह पोस्ट कल 17 अप्रैल बुधवार को रात्रि में दस बजकर ग्यारह मिनट में किया गया था। इस पोस्ट में लिखा हुआ है ONPASSIve 360 रेड क्रिस विशेष अतिथि माइकल विलियम और यह पोस्ट चौथा महीना 18 तारीख 2024 को 6 बजे पूर्वाह्न ईडीटी समय पर होगा। यानी यह जो टाइम और डेट दिया गया है वह अमेरिका का टाइम और डेट है। भारतीय समय के अनुसार यह वेबिनार आज दोपहर में साढ़े तीन बजे से शुरू होगा। और नीचे में यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ क्लिक करें और इस टेक्स्ट में ONPASSIVE 360 वेबिनार के लिंक को ऐड किया गया है। वहीं ओ फाउंडर डॉट नेट के अपडेट में एक और पोस्ट जूली ग्वेन के द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका से किया गया है और यह पोस्ट भी 17 अप्रैल कल बुधवार को रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट में किया गया था। नीचे में लिखा हुआ है सी ए टी एम ओ, दोनों वीडियो अवश्य देखें। रास्ता श्रीमान एस मुफाड़े और माइकल विलियम्स ए I am ने इसे समझाया। और नीचे में यहाँ पर यूट्यूब वीडियो का दो लिंक दिया गया है, जिस पर क्लिक करने के बाद आप यूट्यूब चैनल पर चले जाएंगे और यहाँ पर एक वीडियो प्ले होने लगेगा।
So you think you know
तो यदि आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। वहीं जब आप दूसरे वाले लिंक पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप सीधे यूट्यूब चैनल पर चले जाते हैं और यहाँ पर भी एक वीडियो प्ले होने लगता है। तो यदि आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। वहीं जब आप यहाँ क्लिक करने वाले टेक्स्ट पर जब आप क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप सीधा ओ कनेक्ट के उस वेबिनार में चले जाते हैं जहां पर यह वेबिनार शेड्यूल किया गया है। यहां पर इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें कंटिन्यू यूजिंग ब्राउजर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
Greetings. The host is getting ready at the moment.
क्लिक करने के बाद यहां पर यह वेबिनार कुछ इस तरह से शेड्यूल किया गया है
Kindly hold till you are allowed to join your meeting.
जिसमें लिखा हुआ है webinar on OnPassive 360 Chris Red Marty Michael Williams.
यह वेबिनार 18 अप्रैल 2024 को तीन बजकर तीस मिनट में किया जाएगा। नीचे में वेबिनार स्टार्ट इन लिखा हुआ है और इस वेबिनार को शुरू होने में अभी छः घंटे तीन मिनट बाकी हैं। होस्ट का नाम मार्टी लिखा हुआ है। तो कुछ इस तरह से ओ कनेक्ट पर किया जाने वाला ONPASSIVE 360 वेबिनार का लिंक ओ फाउंडर डॉट नेट के अपडेट में जारी किया गया है। अब हम बात करते हैं ONPASSIVE वेब पोर्टल में अपडेट किए गए नए टेम्पलेट्स के बारे में। ONPASSIVE वेब पोर्टल पर आने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का होम पेज कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ONPASSIVE वेब पोर्टल के होम पेज में यहाँ पर ONPASSIVE का लोगो लगा हुआ है। यहाँ पर home, product, about, media centre, blog, career और कॉन्टैक्ट अस का बटन दिया गया है। यहाँ पर रजिस्टर, लॉगिन और लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर ज्वाइन ONPASSIVE ecosystem लिखा हुआ है। साथ ही यहाँ पर रजिस्टर हेयर फॉर फ्री का बटन दिया गया है, जिस पर क्लिक करने के बाद आप ONPASSIVE के रजिस्टर्ड पेज पर चले जाते हैं और यहाँ से कोई भी नया यूजर अपना डिटेल फिल करके ONPASSIVE ecosystem में नया अकाउंट क्रिएट कर सकता है। वहीं जब हम होम पेज को स्क्रॉल करते हैं तो स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर ONPASSIVE के जितने भी वेब सोल्यूशन हैं उनका लिस्ट यहाँ पर बना हुआ है और ONPASSIVE के सभी वेब सोल्यूशन बारी-बारी से इस तरह से स्क्रॉल होता हुआ नजर आता है। और जिस वेब सोल्यूशन का मोबाइल एप्लीकेशन मौजूद है, जिस वेब सोल्यूशन का मोबाइल एप्लीकेशन बनाया गया है, उसे डाउनलोड करने का ऑप्शन भी दिया गया है। जैसे OES का मोबाइल एप्लीकेशन यहाँ पर मौजूद है तो इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर गूगल प्ले और ऐप स्टोर का ऑप्शन दिया गया है। साथ ही ओ कनेक्ट का भी मोबाइल एप्लीकेशन मौजूद है तो इसे डाउनलोड करने के लिए गूगल प्ले और ऐप स्टोर का ऑप्शन दिया गया है। जब ये सभी वेब सोल्यूशन ऑटोमेटिक स्क्रॉल होता हुआ नजर आएगा तो उसे आप माउस से पकड़ के इस तरह से रोक भी सकते हैं। साथ ही यहाँ पर इसके बारे में डिटेल से दिया गया है, जिसे आप रीड मोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसके बारे में और अधिक जान सकते हैं। वहीं इसे थोड़ा और स्क्रॉल करने के बाद यह कुछ इस तरह से एनिमेशन होता हुआ नजर आता है। यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लिखा हुआ है। यहाँ पर रीड मोड का ऑप्शन दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप इसके बारे में और अधिक जान सकते हैं। और जब हम इसे थोड़ा और नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो यह भी कुछ इस तरह से स्क्रॉल होता हुआ नजर आता है। यहाँ पर we are the future of internet लिखा हुआ है और यहाँ पर रीड मोड का बटन दिया गया है और यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। और जब हम इस पेज को थोड़ा और स्क्रॉल करते हैं तो स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर एआई सोल्यूशन लिखा हुआ है, रीड मोड का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर onpassive the future of internet लिखा हुआ है।
और जब हम थोड़ा और नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन का लोगो लगाया गया है और साथ ही यहाँ पर एक ग्लोब घूमता हुआ नजर आता है। तो ONPASSIVE वेब पोर्टल में नए थीम को अप्लाई किए जाने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का होम पेज कुछ इस तरह से दिखाई देता है। और जब हम प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद हम ONPASSIVE वेब पोर्टल के प्रोडक्ट पेज पर चले आते हैं। और इस पेज को जब हम स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर ONPASSIVE का जितना भी वेब सोल्यूशन है उसका डिटेल यहाँ पर दिया गया है। इन वेब सोल्यूशन में O connect, O tracker, O verify, O trim, O net, O mail और ओ एस दिया गया है। और जब हम इसे और थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो नीचे में पेमेंट ऑप्शन और ग्लोब घूमता हुआ नजर आता है। तो ONPASSIVE वेब पोर्टल का प्रोडक्ट पेज कुछ इस तरह से दिखाई देता है। और जब हम अबाउट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का अबाउट पेज कुछ इस तरह से नज़र आता है। वहीं मीडिया सेंटर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का मीडिया सेंटर पेज कुछ इस तरह से नज़र आता है। यहाँ पर ONPASSIVE के बारे में जितना भी आर्टिकल छपा है, जितना भी न्यूज़ है, उन सभी न्यूज़ को यहाँ पर पोस्ट किया गया है। और जब हम ब्लॉग वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो ONPASSIVE वेब पोर्टल का ब्लॉग पेज कुछ इस तरह से दिखाई देता है। वहीं करियर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का करियर पेज के द्वारा ONPASSIVE में जॉब के लिए अप्लाई किया जा सकता है। वहीं जब हम कॉन्टैक्ट अस वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का कॉन्टैक्ट अस पेज कुछ इस तरह से नज़र आता है। यहाँ पर अपना डिटेल फिल करके और मैसेज लिख करके ONPASSIVE कस्टमर केयर से संपर्क किया जा सकता है। वहीं रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम सीधा ONPASSIVE वेब पोर्टल के रजिस्टर पेज पर चले जाते हैं, जहां से कोई भी नया यूजर अपना डिटेल फिल करके इकोसिस्टम में अकाउंट क्रिएट कर सकता है। वहीं लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम सीधा ONPASSIVE ecosystem के लॉगिन पेज पर चले जाते हैं। तो ONPASSIVE वेब पोर्टल में नया टेम्पलेट को अप्लाई किए जाने के बाद ONPASSIVE वेब पोर्टल का इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ONPASSIVE वेब पोर्टल का ऑप्शंस और फीचर कुछ इस तरह से दिखाई देता है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे।